Dear students, in this series of inorganic polymers, in this lecture we will discuss about the phosphazenes. प्यारे बच्चों, इस लेक्चर में हम एक जो सीरीज हमारी चल रही है Inorganic Polymers, उस सीरीज में, इस लेक्चर की सीरीज में हम बताएँगे अबाउट Phosphazenes. Phosphazenes क्या होते हैं, क्योंकि इससे पहले हमने डिस्कस किए थे सिलिकॉन्स के बारे में कि सिलिकॉन्स क्या हैं, उनका क्लासिफिकेशन क्या है, कैसे वो प्रिपेयर किए जा सकते हैं और क्या उनकी प्रॉपर्टीज होती है। और उसके बाद हमारे जो दूसरे तरीके के जो पॉलीमर्स हैं वो हैं फॉस्फोरस के पॉलीमर्स, और उसमें जो पॉलीमर हम पढ़ रहे हैं वो हैं Phosphazenes. So this is the general introduction about Phosphazenes. तो ये जो हम पढ़ रहे हैं ये एक जनरल Introduction है अबाउट Phosphazenes. Phosphazenes जैसा नाम से आपको लग रहा है, फॉस्फोरस के कंपाउंड्स हैं। अब ये जो फॉस्फेजीन टर्म है, ये फॉस्फेजीन टर्म किससे मिलकर बना है? देखिए, सबसे पहले हम ये देखते हैं फॉस्फेजीन। सो इसमें क्या है? नाइट्रोजन है, मतलब एजो, इसलिए हमने इसमें क्या लगा दिया है? ए, ए जेड, ए जेड लगाया। तो एजो है क्योंकि इसमें क्या है? नाइट्रोजन है। Then इसमें क्या है? डबल बॉन्ड है, इसलिए हमने क्या लगा दिया? ईन लगा दिया। और किसके जो कंपाउंड्स हैं? फॉस्फोरस के। तो phosphorus plus azo plus enes क्या बन गया? Phosphazenes. क्लियर है? I think इसको फिर से हम बताएँ, रिपीट करें, Phosphazenes इनका नाम क्यों है? फॉस्फोरस, फॉस्फा, फॉस्फोरस से, then azo means इसमें नाइट्रोजन प्रेजेंट है, ईन्स मतलब इसमें डबल बॉन्ड है, इसलिए हम इनको क्या कह रहे हैं? Phosphazenes. एक्चुअली ये क्या है, इनको हम ऑर्गेनोफॉस्फोरस कंपाउंड्स भी कह रहे हैं, जनरल नाम है ऑर्गेनोफॉस्फोरस कंपाउंड्स, क्योंकि इसमें ऑर्गेनिक मोइटी हो भी सकती है, नहीं भी हो सकती। तो इसको अगर उसमें ऑर्गेनिक मोइटी है तो हम उसको ऑर्गेनोफॉस्फोरस कंपाउंड्स भी कह सकते हैं। जैसे ये ये लिखे हुए हैं, देखिए कंपाउंड, यहाँ पर अगर आर ग्रुप सी एच थ्री है, सी सिक्स एच फाइव है, तो एक ऑर्गेनोफॉस्फोरस कंपाउंड है। लेकिन अगर नहीं है तो फिर यहाँ पर देखिए सी एल भी हो सकता है, इसलिए ये एक ऑर्गेनोफॉस्फोरस कंपाउंड भी हम इसे कह सकते हैं और समटाइम्स नहीं भी कह सकते, ये तो डिपेंड करेगा कि इस पर आर ग्रुप कैसा है। फिर देखिए फॉस्फोनाइट्रिलिक पॉलीमर्स भी इन्हें कह सकते हैं। इनका जो एक्चुअल नेम जो होगा, या तो उसको हम कहेंगे फॉस्फोनाइट्रिलिक कंपाउंड्स या हम कहेंगे Phosphazenes. ये दो नाम इनके लिए कॉमन है, फॉस्फोनाइट्रिलिक कंपाउंड्स पॉलीमर्स या फिर Phosphazenes.
एक जो खास बात होगी सारे Polymers में क्या होगी, फॉस्फोरस भी होगा, नाइट्रोजन भी होगा और डबल बॉन्ड भी होगा। ये तीन चीजें तो कॉमन होंगी सब में, चाहे वो ऑर्गेनोफॉस्फोरस हो। अब आर ग्रुप कैन वेरी, देखिए फॉस्फोरस भी है, नाइट्रोजन भी है और डबल बॉन्ड भी है, तो फॉस्फो फॉस्फाजीन्स, ओके। तो तीन चीजें जरूरी हैं, P double bond and N. इसकी वजह से इसका नाम हमने क्या Phosphazenes या फॉस्फोनाइट्रिक Polymers, ऑर्गेनोफॉस्फोरस कहे जा सकते हैं if R group is organic group. So this is phosphazene, और इसको हमने क्या कह दिया, क्लोरोफॉस्फेजीन, क्योंकि हमको यहाँ पर पता लग गया है कि ये ग्रुप क्या है। अगर ये मिथाइल होते तो फिर हम डाई मिथाइल फॉस्फेजीन कहते हैं, मिथाइल फॉस्फेजीन। अब ये क्या है, क्लोरोफॉस्फेजीन है, ठीक है। अब देखिए जो अल्टरनेट में क्या होते हैं इसमें, P and N. So P and N are present in alternate way. इस तरीके से अरेंजमेंट होता है कि पी फिर एन फिर पी फिर एन, इस तरीके से alternatively the P and N are arranged. Now two substituents on each phosphorus atom. Each phosphorus atom पर दो सब्स्टिट्यूएंट हो सकते हैं, आर से जिसे रिप्रेजेंट किया है, और ये जो आर है ये क्या हो सकते हैं, ये हेलोजेंस भी हो सकते हैं और ऑर्गेनिक ग्रुप भी हो सकते हैं, ठीक है। इसलिए जो है हम इनको क्या कह रहे हैं, ये इनको हम कह रहे हैं फॉस्फेजीन्स। यहां पर जो फॉस्फोरस होता है उसकी ऑक्सीडेशन स्टेट जनरली प्लस फाइव में ये एग्जिस्ट करता है, ठीक है। प्लस फाइव ऑक्सीडेशन स्टेट रहेगी और नाइट्रोजन की रहेगी थ्री, थ्री वैलेंसी रहेगी। फॉस्फोरस की ऑक्सीडेशन स्टेट जो है वो प्लस फाइव होगी इन कंपाउंड्स में। और अगर हम देखें तो यहाँ पर जो, जो रिपीटेटिंग यूनिट है वो क्या है, एन पी आर टू। जो फॉस्फेजीन्स की रिपीटेटिंग, ये मोनोमर है, ये मोनोमर है, देखिए एन पी आर टू, सो ये एक मोनोमर है। ये मोनोमर बार बार रिपीट होगा और इस तरीके के जो मोनोमर हैं ये जॉइंट होंगे आपस में, जहां पर आर एल्काइल हो सकता है, एराइल हो सकता है या हेलोजन हो सकता है। ये जॉइंट होंगे और ये जॉइंट कहां तक हो सकते हैं, लगभग पंद्रह हजार यूनिट तक भी जुड़ सकती हैं एक मैक्रोमोलिक्यूल में फॉस्फेजीन के। तो फॉस्फेजीन का मतलब ये नहीं कि ये यूनिट है, फॉस्फेजीन का मतलब है वो एक पॉलीमर है, उस पॉलीमर में ऐसी कुछ यूनिट्स हो सकती हैं और ये यूनिट्स अप टू फिफ्टीन थाउजेंड तक हो सकती हैं, so that it can form a polymer. Okay, तो ये Polymers होते हैं एक्चुअली, जो Phosphazenes हैं Polymers हैं, तो ये जो है पंद्रह हजार यूनिट तक भी जुड़ी हुई हो सकती हैं आपस में।
Phosphazenes किस तरीके से देखिए जुड़ सकते हैं, दे मे बी साइक्लिक और मे बी लीनियर। जैसे ये देखिए, यहाँ पर आप देखिए पहली कंडीशन P होना चाहिए, N होना चाहिए और डबल बॉन्ड होना चाहिए। ये P की ऑक्सीडेशन स्टेट या वैलेंसी आप देखिए पांच है, one two three four five, और नाइट्रोजन की वैलेंसी यहाँ पर आप देखेंगे वन टू थ्री, थ्री इसकी नाइट्रोजन की वैलेंसी थ्री है और यहाँ पर फास्फोरस की वैलेंसी पांच है और दो ग्रुप्स हर P से जुड़े हुए हैं, देखिए ये। और ये जो फास्फोरस और नाइट्रोजन है they are alternatingly arranged, phosphorus nitrogen, phosphorus nitrogen, phosphorus nitrogen. तो ये एक साइक्लिक पॉलीमर है। इसको भी देखें तो यहां पर ऐसी चार यूनिट है। कौन सी unit? N P R two. ये देखिए ये यूनिट, फिर यही यूनिट, फिर ये यूनिट, फिर ये यूनिट, चार यूनिट है इसमें, ऐसी तीन यूनिट है। तो ये भी साइक्लिक पॉलीमर है, ये भी साइक्लिक पॉलीमर है, लेकिन ये वाला जो पॉलीमर है ये लीनियर पॉलीमर है। अगर साइक्लिकली ये अरेंज नहीं है इसका मतलब ये लीनियर पॉलीमर है। तो ये पॉलीमर जो है वो साइक्लिक हो सकते हैं या फिर लीनियर हो सकते हैं। Okay, so I think general introduction आपको समझ में आया होगा कि Phosphazenes वो कंपाउंड्स हैं जिनमें नाइट्रोजन होगा, फास्फोरस होगा और डबल बॉन्ड होगा। फास्फोरस की जो वैलेंसी है वो पांच शो करेगा जबकि नाइट्रोजन की तीन होगी। हर एक फास्फोरस के साथ दो ग्रुप्स जुड़े हुए होंगे। वो ग्रुप हेलोजन हो सकते हैं, एल्काइल हो सकते हैं या एराइल हो सकते हैं। अगर वो ग्रुप ऑर्गेनिक लिगेंड्स हैं जैसे एराइल एल्काइल तो ऑर्गेनिक ऑर्गेनोफॉस्फोरस कंपाउंड की कैटेगरी में आया, और अगर ये ग्रुप्स जो है वो हेलोजन्स हैं तो फिर वो क्लोरोफॉस्फोरस कंपाउंड्स हैं। ये साइक्लिक हो सकते हैं, साइक्लिक हो सकते हैं या फिर ये लीनियर हो सकते हैं। अब आप देखें Phosphazenes का क्लासिफिकेशन, तो हम इनको कैसे क्लासिफाई कर सकते हैं? तो हम इनको क्लासिफाई कर सकते हैं on the basis of phosphazene units. कितनी फॉस्फेजीन यूनिट एक कंपाउंड में है उसके बेसिस पर हम इसको क्लासिफाई कर सकते हैं। तो एक ग्रुप है monophosphazenes, first group is monophosphazenes. ये इस तरीके के होंगे। देखिए इनका फॉर्मूला, जनरल फॉर्मूला क्या है, X three P double bond N R. तो यहां पर केवल एक यूनिट है, किसकी, जो हमने कहा था एन पी एक्स टू, इस तरीके की एक यूनिट है। तो ये मोनोफॉस्फेजीन है, ये एक मोनोमर है। और यहां पर आर क्या हो सकता है या एक्स क्या हो सकता है, सी एल हो सकता है, एन आर टू हो सकता है, ए आर हो सकता है, एराइल ग्रुप या एल्कोक्सी ग्रुप। तो ये एक एग्जाम्पल है C six H five whole thrice P double one N C six H five. Monophosphazene है क्योंकि यहां पर फास्फोरस है, नाइट्रोजन है, डबल बॉन्ड है और जो आर ग्रुप है वो क्या है, एराइल ग्रुप है, ऑर्गेनोफॉस्फोरस कंपाउंड है। और ये एक तरीके का मोनोफॉस्फेजीन है क्योंकि यहां पर दो यूनिट नहीं है, फॉस्फेजीन की एक ही यूनिट यहां पर है। इसकी Preparation कैसे कर सकते हैं, सिंपल Preparation है। हम क्या लेते हैं, डाइक्लोरोट्राइफिनाइल फॉस्फीन, ये हमने ले लिया, ठीक है, डाई क्लोरो ट्राइफिनाइल फॉस्फीन लिया। ये जो है इसकी रिएक्शन हमने करी एनिलीन के साथ, तो ये क्या बन गया, ये हमारे पास मिल गया मोनोफॉस्फेजीन। तो मोनोफॉस्फेजीन को हम सिंपली, अ, ट्राइफिनाइल फॉस्फिन की हेल्प से किसी एमीन की रिएक्शन करा के, अब यहाँ पर हम कोई एल्काइल ग्रुप भी ले सकते हैं और उसके हिसाब से फिर हम, हमें दूसरा प्रोडक्ट मिल सकता है। तो ये क्या है, मोनोफॉस्फेजीन। अब दूसरा जो कैटेगरी है वो है डाइफॉस्फेजीन और तीसरी कैटेगरी है पॉलीफॉस्फेजीन। तो डाइफॉस्फेजीन में क्या होंगी, दो यूनिट्स होंगी फॉस्फेजीन की, और पॉलीफॉस्फेजीन में क्या होंगी, दो से अधिक यूनिट्स होंगी फॉस्फेजीन की। जो पी एन ग्रुप है, P N N double bond, ये दो से ज्यादा होगा। यहां पर क्या होगा, जो, जो पी डबल बॉन्ड एन है ये वाले ग्रुप दो होंगे, और यहां पर जो P double bond N group है वो केवल एक होगा। तो मोनोफॉस्फेजीन में P double bond N group एक होगा, डाइफॉस्फेजीन में P double bond N group दो होंगे और पॉलीफॉस्फेजीन में P double bond N group तीन होंगे। अब ये देखिए, ये है डाइफॉस्फेजीन। डाइफॉस्फेजीन में हमने पहले कह दिया है कि यहां पर क्या होगा, there are two P double bond N groups, one group and the second group, N P group, और double bond is there. So this is a kind of diphosphazene. Diphosphazene कैसे बनेगा? When P C R, P C L five reacts with ammonium chloride, then it will be formed. Diphosphazene बनेगा और diphosphazene can exist in covalent as well as ionic form. ये अगर हम यहाँ से चार्ज हटा दें तो वो कोवेलेंट फॉर्म होगी and this is the ionic form. ये कैसी फॉर्म है? आयनिक फॉर्म है। तो ये कैसा फॉस्फेजीन है? डाइफॉस्फेजीन, क्योंकि इसमें दो, देखिए पी, दो पी है, दो एन है और दो डबल बॉन्ड, तो ये इसमें दो ऐसे बॉन्ड हैं, इसलिए क्या है, डाइफॉस्फेजीन है। अब तीसरी कैटेगरी क्या है, देखिए पॉलीफॉस्फेजीन्स। तो third category is polyphosphazenes where there are more than two P double bond N groups, दो से ज्यादा क्या है, P double bond N groups हैं। These may be cyclic और मे बी लीनियर। अब ये जो है पॉलीमेरिक है तो ये लीनियर भी हो सकते हैं और साइक्लिक भी हो सकते हैं। इनके अगर हम Preparation मेथड्स देखें तो a lot of Preparation methods हैं, कई तरीके से हम प्रिपेयर कर सकते हैं। ये पहले हम देखें साइक्लिक जो Phosphazenes हैं उनको हम कैसे प्रिपेयर करते हैं, क्योंकि दोनों तरीके के Phosphazenes होते हैं, पॉलीफॉस्फेजीन्स, साइक्लिक एंड लीनियर। पहले जो साइक्लिक होते हैं उनसे ही क्या बनाते हैं हम, जनरली लीनियर पॉलीफॉस्फेजीन्स बनाते हैं। तो ये जो साइक्लिक फॉस्फेजीन है उनको हम कैसे बना सकते हैं, उनके क्या मेथड है। तो ये एक मेथड है जिससे हम पॉलीहेलोफॉस्फेजीन, अब हम किसकी बात कर रहे हैं, इसमें भी हम कैटेगराइज कर सकते हैं इनको। हम क्या कैटेगराइज कर सकते हैं, पॉलीहेलोफॉस्फेजीन्स हो सकती हैं और अदर सब्सटीट्यूटेड Phosphazenes भी हो सकती हैं, जहां पर आर ग्रुप जो है, देखिए यहां पर सीएल है और ये आर ग्रुप सी एच थ्री भी हो सकता है, सी सिक्स एच फाइव भी हो सकता है। तो वो सब्सटीट्यूएंट हम बाद में पढ़ेंगे। पहले हम पढ़ रहे हैं पॉलीहेलोफॉस्फेजीन्स जो साइक्लिक हैं। इन साइक्लिक की हेल्प से ही we can prepare the long chain और लीनियर पॉलीफॉस्फेजीन्स। तो हम किसकी बात कर रहे हैं? पॉलीहेलो, मतलब जिनमें क्लोरीन हो, फ्लोरीन हो या और भी कोई हेलोजन्स हो, तो उनको प्रिपेयर करने की बात कर रहे हैं। उसके बाद हम Preparation करेंगे, अ, उन Phosphazenes की जहां पर, अ, क्या होंगे, एल्काइल और एलाइल ग्रुप्स होंगे, उनकी सिंथेसिस हम करेंगे। तो ये पॉलीहेलोफॉस्फेट का जो पहला मेथड है, देखिए कैसे बन सकता है फॉस्फेजीन। जो PCl5 है, जब इसकी रिएक्शन NH4Cl से करते हैं, इससे पहले भी हमने करी थी, बट यहाँ पर टेम्परेचर कंडीशन है, देखिए डाइफॉस्फेजीन भी इसकी रिएक्शन से बनते हैं, बट यहाँ पे हम क्या देंगे, there are temperature conditions, so 120 से 140 डिग्री सेंटीग्रेड तक टेम्परेचर रहेगा, chlorobenzene will be the solvent, then we will got the mixture of cyclic dimer, cyclic tetramer and some linear polymers. So cyclic trimer is where there are 3 P N N double bond, 1, 2 and 3. And cyclic tetramer is where there are 4 P N N double bond, 1, 2, 3 and 4. So this is cyclic tetramer and this is cyclic, uh, trimer. In both cases P and N are arranged alternatively. You can see these are, uh, arranged alternatively. So these are the cyclic, uh, isomers, uh, cyclic, uh, polymers which can be prepared by the reaction of PCl5 and NH4Cl. ये देखिए सेकंड मेथड है। पहले मेथड में हमने क्या किया था, NH4Cl की रिएक्शन PCl5 से कराई थी under control condition. This is the second method to prepare polyhalophosphazenes. तो यहां पर हम देखिए किस तरीके का कंपाउंड बना रहे हैं कि एक आर तो Cl है and other R is F। यहां पर R2 होता, सो एक आर F है और दूसरा आर क्या है, Cl है। तो जब हम रिएक्शन कराएंगे साइक्लिक ट्राइमर की PbF2 के साथ रिएक्शन कराएंगे, then we will get chlorofluorocyclic trimer. Okay, so in this case one R is F and other R is Cl. Okay, I think, uh, you can prepare, uh, you can draw it like this, P, N, P, N, N, P. So these are the double bonds. Here one is F and other is Cl. F, Cl, F, Cl. So this is a kind of product. ये एक प्रोडक्ट है जो है तो हेलो फॉस्फेजीन, बट यहाँ पर जो ग्रुप्स हैं वो क्या है, अलग अलग है, एक F है और एक Cl है। तो इस तरीके की Preparation हम कैसे कर सकते हैं, साइक्लिक ट्राइमर की हेल्प से। साइक्लिक ट्राइमर यानी जो क्लोरी, क्लोरीन है इसमें आसानी से रिप्लेस हो जाएगी और वो रिप्लेस होकर, अ, क्या करेगी, इसके साथ रिएक्ट करेगी, F, अ, F, अ, को रिप्लेस कर देगी Cl।
नेक्स्ट मेथड देखिए, एक मेथड और है जिसमें हम डाइक्लोरो वाला जो पॉलीमर है वो प्रिपेयर कर सकते हैं। ये tetra sulphur tetra this nitride S four N four हम लेंगे, इसकी reaction S O C L two and P C L three से करेंगे, then we will get the cyclic trimer. तो आप देखेंगे जनरली ये जो मेथड है ये साइक्लिक जो पॉलीमर है उसका सिंथेसिस कर रहे थे। तो साइक्लिक पॉलीमर बनाने के मेथड तीन आपने पढ़े। पहला मेथड जो कि हेलो है, ठीक है, ये क्या है, हेलो Polymers हैं। पहले में हमने N H four C L और पी सी एल फाइव की रिएक्शन करी तो हमें साइक्लिक ट्राइमर एंड टेट्रामर मिले। दूसरी रिएक्शन आप देखिए, यहाँ पर हमने मिक्स्ड टाइप का क्लोरोफ्लोरो साइक्लो ट्राइमर बनाया है, तो यहाँ पर पी एन इसकी साइक्लिक ट्राइमर की रिएक्शन पीबीएफ टू से करा दी। और तीसरा मेथड है जिसमें कि S four N four S O C L two P C L three react करेंगे और साइक्लिक ट्राइमर फॉर्म करेंगे। अब ये जो दूसरा देखिए, दूसरे तरीके के हम क्या प्रिपेयर कर सकते हैं, लीनियर और क्रॉस लिंक Polymers. तो इससे पहले जो हमने प्रिपेयर किए वो साइक्लिक Polymers थे, अब हम प्रिपेयर कर रहे हैं वो क्या है, हेलो, हेलो Phosphazenes हैं। इससे पहले भी हमने हेलो Phosphazenes प्रिपेयर की थी, लेकिन वो Phosphazenes साइक्लिक प्रिपेयर की थी। अब हम हेलो Phosphazenes प्रिपेयर कर रहे हैं जो कि लीनियर हैं या क्रॉस लिंक्ड हम बना सकते हैं। तो जनरली जो लीनियर और क्रॉस लिंक्ड है वो हम किससे बनाते हैं, साइक्लिक ट्राइमर या टेट्रामर की हेल्प से। तो पहले हमने साइक्लिक ट्राइमर या टेट्रामर बना लिए, अब उनसे अगर हमें और क्रॉस लिंकिंग करनी है, अगर हमें लीनियर पॉलीमर चाहिए, then we will go to the cyclic polymers. We, we, we can heat this cyclic polymer from 200 to 250 degree centigrade in a sealed vessel. So यहाँ पर मॉइस्चर जो है वो अवॉइड करनी है, तो in absence of moisture temperature high रखना है। ये साइक्लिक पॉलीमर किसमें कन्वर्ट हो जाएगा, लीनियर पॉलीमर में। और फर्दर हीटिंग अगर करेंगे तो फिर क्या मिलेगा, क्रॉस लिंक्ड पॉलीमर, जिसे हम फिर इनऑर्गेनिक रबर कहेंगे। तो इस तरीके से हमें क्या मिल सकता है, लीनियर या क्रॉस लिंक्ड पॉलीमर मिल सकता है पॉलीहेलो फॉस्फेजीन का। इससे पहले हमने क्या पढ़ा था, to prepare polyphospho, polychlorophosphazenes that are cyclic. यहां पर हमने पढ़ा पॉलीहेलो फॉस्फेजीन जो कि क्या है, लीनियर या क्रॉस लिंक्ड। किससे प्रिपेयर होते हैं, फ्रॉम साइक्लिक ट्राइमर और टेट्रामर से। We can prepare linear by heating this cyclic trimer और tetramer in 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 absence of moisture, and we, we also get after heating, then we will get the cross-linked polymer.
देखिए इसी तरीके से देखिए हम टेट्रा, जो साइक्लिक टेट्रामर है उससे भी हम लीनियर पॉलीमर बना सकते हैं। तो जैसे हमने साइक्लिक ट्राइमर से लीनियर पॉलीमर बनाया है या क्रॉस लिंक्ड पॉलीमर बनाया, उसी तरीके से हम टेट्रामेरिक साइक्लिक पॉलीमर से हम क्या बना सकते हैं, लीनियर या क्रॉस लिंक पॉलीमर बना सकते हैं। ये जो मेथड है इससे हमने साइक्लिक बनाए और इसके बाद हमने इन साइक्लिक की हेल्प से क्या बनाए, लीनियर या क्रॉस लिंक्ड। अब इसके अलावा ये तो क्या थे, देखिए ये थे पॉलीहेलोफॉस्फेजीन्स। अब ये पॉलीहेलोफॉस्फेजीन्स के अलावा और भी अदर पॉलीमेरिक फॉर्म्स हो सकती हैं फॉस्फेजीन्स की। वो क्या होती हैं और वो कैसे सिंथेसाइज की जा सकती हैं, ये देखिए अदर पॉलीमेरिक फॉर्म्स क्या क्या हो सकती हैं। अगर ये देखिए हमने लीनियर पॉलीमर बनाया है, अगर ये आर ग्रुप जो है वो चेंज कर दें किसी तरीके से तो फिर नए तरीका का पॉलीमर बन जाएगा। जैसे इसकी रिएक्शन अगर हम कराएँ आर ओ एन ए से तो ये ओ आर ग्रुप जुड़ जाएगा। ओके, तो एक नया पॉलीमर बन गया। ये हेलो पॉली, हेलो फॉस्फेजीन नहीं है, ये कोई और पॉलीमर बन गया। फिर देखिए इसकी रिएक्शन हमने कराई है N H three, N H two R से, तो ये क्या बन गया, देखिए एन एच आर जुड़ गया यहाँ पर, तो ये अलग तरीके का पॉलीमर बन गया। फिर यहाँ पर हमने ऑर्गेनोमेटेलिक कंपाउंड्स की रिएक्शन कराई है एम आर टाइप, तो यहाँ पर क्या जुड़ गया, एक साइड are जुड़ गया, एक साइड एल जुड़ गया, तो आर ग्रुप में एक आर है एक सी एल है। यहाँ पर दोनों are group N H R हो गए, यहाँ पर दोनों आर ग्रुप ओ आर हो गए, यहाँ पर आर ग्रुप क्या हो गया N R two N R two, यहाँ पर हमने रिएक्शन कराई are to N H से। तो आप देख सकते हैं डिफरेंट टाइप की कैटेगरी हो सकती है पॉलीमॉस फॉस्फेजीन्स की, और वो फॉस्फेजीन्स हम इस पॉलीहेलोफॉस्फेजीन से प्रिपेयर कर सकते हैं by reacting it with some other reagents. तो और दूसरे रिएजेंट के साथ जब ये रिएक्ट करेगा तो अदर पॉलीमर्स का फॉर्मेशन कर सकता है। देखिए और दूसरे तरीके के पॉलीमर्स भी बना सकते हैं हम फ्रॉम सब्सटीट्यूटेड साइक्लिक फॉस्फेजीन्स। कैसे बना सकते हैं, देखिए ये हमारे पास मान लीजिए ये, ये हेलो, इसमें फ्लोरो है, फ्लोरोफॉस्फेजीन है। फ्लोरोफॉस्फेजीन की रिएक्शन जब ए आर एल आई से कराई तो एक जो फ्लोरीन था it is replaced by aryl group, this is aryl group. Okay, so ये एराइल ग्रुप रिप्लेस हो गया, and when we heat this aryl group then we will get such kind of polymer. This is again linear polymer. Further on reaction with R O N A it will give such, this F will replace by OR and such kind of linear polymer will obtain. तो आप देख सकते हैं कि एक पॉलीमर में एक जो साइक्लिक ट्राइमर है उसमें अगर हम इन ग्रुप्स को चेंज करें तो हमें डिफरेंट टाइप के आइसोमर मिल सकते हैं। तो यहाँ पर हमने इस फ्लोरीन को रिप्लेस किया ए आर ग्रुप से और फिर हमें लीनियर पॉलीमर मिला। अब हमें ये नहीं चाहिए तो हमें कोई और पॉलीमर चाहिए तो हम इसको ओ एच से रिप्लेस कर दें। तो यहाँ पर आर ओ एन ए कर दिया तो ओ आर जुड़ गया यहाँ पर, तो यहाँ पर इस तरीके का पॉलीमर बन गया। तो जरूरी नहीं है हमें हम दूसरे तरीके के पॉलीमर भी बना सकते हैं। जनरली कैसे बन रहे हैं, जो साइक्लिक ट्राइमर फॉस्फेट है ऑर्गेनिक सब्सटीट्यूशन रिएक्शन कर रहे हैं, उसमें क्या कर रहे हैं, ऑर्गेनिक सब्सटीट्यूशन रिएक्शन। तो ये सब्सटीट्यूट हो जा रहा है जो ऑर्गेनिक ग्रुप है। Then ये जो सब्सटीट्यूटेड साइक्लिक फॉस्फेजीन है इसको अगर हम हीट करेंगे रिंग ओपनिंग होगी and we will get the linear और क्रॉस लिंक्ड पॉलीमर। हमें क्या मिलेंगे, क्रॉस लिंक्ड पॉलीमर मिलेंगे। और दूसरा आप देखिए जो रिंग ओपनिंग की टेंडेंसी है वो कम होती है अगर ये दोनों ग्रुप क्या होंगे, एल्काइल ग्रुप्स होंगे, ऑर्गेनिक ग्रुप्स अगर दोनों होंगे तो फिर रिंग ओपनिंग कठिन होगी। रिंग ओपनिंग कब होगी, या तो ये दोनों हेलो होंगे या फिर एक ऑर्गेनिक होगा और एक क्या होगा, हेलो होगा। जैसे यहाँ पर है देखिए एक हेलो है और एक ऑर्गेनिक है, तो रिंग ओपनिंग हो गई। इससे पहले भी आपने देखा था जब दोनों क्लोरो थे तो भी रिंग ओपनिंग हो रही थी, लेकिन अगर ये दोनों ग्रुप ऑर्गेनिक हो गए, दोनों सी एच थ्री है, तो फिर आप देखिए रिंग ओपनिंग नहीं हो रही है, बल्कि ये दूसरी रिंग बन गई। अगर चार ट्राइमर थे तो उन्होंने तीन टेट्रामर बना दिए, तो ये रिंग ओपनिंग होने के बजाय ये साइक्लिक जो Polymers हैं वो एक दूसरे के साथ इक्विलिब्रियम में रहेंगे। तो अगर दोनों के दोनों ग्रुप्स पी के साथ जो अटैच्ड हैं, if all the groups are organic groups then ring opening will not take place. Instead of this ring opening these two cyclic polymers they will be in equilibrium with each other. एक दूसरे के साथ क्या होंगे, इक्विलिब्रियम में होंगे। एक बार हम थोड़ा सा और रिपीट कर लेते हैं कि हमने देखा कि कैसे क्लासिफाई कर सकते हैं हम फॉस्फेजिन को, मोनोफॉस्फेजिन, डाइफॉस्फेजिन एंड पॉलीफॉस्फेजिन। मोनोफॉस्फेजिन में एक पीएन यूनिट होगी, डाइफॉस्फेजिन में दो पीएन यूनिट होंगी और पॉलीफॉस्फेजिन में more than two PN groups होंगे। अब अगर हम Preparation देखें पॉलीफॉस्फेजिन का, तो पहले हमने पॉलीहेलोफॉस्फेजिन को प्रिपेयर किया साइक्लिक, ठीक है। उसके बाद हम पॉलीहेलोफॉस्फेजिन लीनियर या क्या सिंथेसाइज करेंगे, क्रॉस लिंक्ड। तो यहाँ पर जो साइक्लिक है उसको प्रिपेयर कर सकते हैं सीधे एनसी, तीन मेथड मैंने आपको बताया, एक PCl5 and NH4Cl। दूसरा मेथड आपको बताया ये साइक्लिक ट्राइमर की अगर PbF2 से रिएक्शन कर देंगे तो हम उसी का हेलो, दूसरे तरीके का हेलो प्रिपेयर कर सकते हैं। और तीसरी रिएक्शन आपको ये बताइए जहां पर S, S four N four six S O C L two twelve P C L three react करेंगे, they will form cyclic tri, trimer of halo phosphazene. Now ये जो हेलो फॉस्फेजीन है इसको हमें लीनियर में कन्वर्ट करना है क्योंकि ये साइक्लिक है। लीनियर में कन्वर्ट करने के लिए इसको हमें हीट करना है, हीट करना है at high temperature in absence of moisture. तो चाहे साइक जो है ट्राइमर हो चाहे टेट्रामर हो, तो ये दोनों को दोनों किए किए जा सकते हैं। इनको हम क्या कर सकते हैं, लीनियर में कन्वर्ट कर सकते हैं। देखिए इसको भी लीनियर में कन्वर्ट किया हीट करके, इसको भी लीनियर में कन्वर्ट कर दिया। अदर पॉलीमेरिक फॉर्म भी हो सकती है इसकी, जहां पर आर ग्रुप जो है वो हेलो के बजाय कोई और ग्रुप्स हो सकते हैं, ओ आर ग्रुप हो सकता है, एन एच आर हो सकता है, आर हो सकता है।
NR2 हो सकता है। फिर देखिए अगर हमें फिर से उसमें नए ग्रुप्स ऐड करने हैं तो हमें क्या करना होगा, जो साइक्लिक हेलो ट्राइमर था उसका ऑर्गेनिक ग्रुप्स के साथ सब्स्टिट्यूशन करना होगा, ये जो ग्रुप जुड़ेगा उसके बाद अगर हमें इस तरीके का प्रोडक्ट चाहिए then we will heat और हमें लीनियर आइसोमर मिल जाएगा, पॉलीमर मिल जाएगा। लेकिन अगर ये दोनों जो रिंग में जो जुड़े हुए ग्रुप्स हैं अगर वो ऑर्गेनिक होंगे तो फिर रिंग ओपनिंग नहीं होगी और ये दूसरा साइक्लिक पॉलीमर बना देगा जो कि एक दूसरे के साथ इक्विलिब्रियम में होंगे। अब Phosphazenes की प्रॉपर्टीज देखें कि इसकी क्या-क्या प्रॉपर्टीज होती हैं। अगर हम इसकी फिजिकल प्रॉपर्टी देखें तो फिजिकल प्रॉपर्टी आप देखिए, ये जो ट्राइमर था साइक्लिक ट्राइमर, ये इसका जो मेल्टिंग पॉइंट है वो लगभग 114 डिग्री सेंटीग्रेड है, boiling point is 256 degree centigrade and it is easily soluble in benzene, ether and carbon tetrachloride. ये जो साइक्लिक टेट्रामर है ये इससे इसकी मॉलिक्यूलर वेट बढ़ गई तो इट्स एमपी will increase, इसका एमपी क्या हो गया 123.5 डिग्री, इसका बीपी भी इंक्रीज हो गया है 328.5 डिग्री और इसकी जो सॉल्युबिलिटी है वो कम हो जाती है। देखिए बेंजीन में, ईथर में और कार्बन टेट्राक्लोराइड में इसकी सॉल्युबिलिटी क्या हो जाती है, कम हो जाती है। तो ये इनकी फिजिकल प्रॉपर्टीज है। जो टेट्रामर है उसका melting point, boiling point higher है, बट सॉल्युबिलिटी क्या है, कम है इन these organic solvents. जबकि जो ट्राइमर है उसकी सॉल्युबिलिटी ज्यादा है और उसका मेल्टिंग पॉइंट और boiling point in comparison to the tetramer ये क्या है, कम है। और इनको अगर हम रख दें तो ये क्या हो जाते हैं, पॉलीमराइज हो जाते हैं। अगर साइक्लिक पॉलीमर्स को कुछ समय रख दें तो वो क्या हो जाएंगे, पॉलीमराइज हो जाएंगे। अब हम इनकी केमिकल प्रॉपर्टीज डिस्कस करेंगे। तो पहली अगर हम केमिकल प्रॉपर्टी देखें जो कि हम इसके Preparation मेथड में पढ़ चुके हैं, वो है इफेक्ट ऑफ हीट। तो हीट की प्रेजेंस में देखिए 150 से 300 डिग्री सेंटीग्रेड तक अगर इसको हीट किया तो it converts into polymer, ये लीनियर पॉलीमर या क्रॉस लिंक्ड पॉलीमर में कन्वर्ट हो जाएगा। ऐसे ही साइक्लिक टेट्रामर है। So these cyclic, uh, polymers phosphazenes, ये हीटिंग पर 300 डिग्री सेंटीग्रेड तक इनको अगर हीट करेंगे ये लीनियर पॉलीमर्स में कन्वर्ट हो जाएंगे। दूसरी टाइप की जो केमिकल रिएक्शन ये शो करते हैं वो है सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन। तो सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन आपने इससे पहले देख लिया है, ऑलरेडी हम देख चुके हैं Preparation के दौरान कि जो Cl group है उसको रिप्लेस किया जा सकता है। तो जैसे इसने NaF से रिएक्शन करी तो सारे के सारे Cl will replace by F, तो यहाँ पर ये जो R group आ गया वो क्या आ गया, F आ गया। या फिर ये देखिए जो हमने ग्रिग्नार्ड रिएजेंट के साथ रिएक्शन करी तो सारे Cl group किससे रिप्लेस हो गए, CH3 group से। यहां अगर हमने रिएक्शन करी तो सारे के सारे Cl group किससे रिप्लेस हो गए, OR से। तो इसी का फायदा उठाकर हम जिस तरीके का पॉलीमर चाहिए उस तरीके के पॉलीमर का सिंथेसिस कर सकते हैं। तो ये भी एक साइक्लिक पॉलीमर है, this is also cyclic polymer, halo polymers, but here the halogen is chloride while in, in this case the halogen is fluoride. तो यहाँ पर जो हेलोजन है वो क्लोरीन है, यहाँ पर हेलोजन फ्लोरीन है। तो ये साइक्लिक से साइक्लिक स्ट्रक्चर में कन्वर्ट हो रहे हैं, बट जो इनके आर ग्रुप्स हैं they are different because this chlorine can easily substitute these groups. Now this is the property of hydrolysis. अब यहाँ पर हम देखेंगे इसकी आइसो, जो हाइड्रोलिसिस की प्रॉपर्टी है, आप देखेंगे formation of isomeric phosphoric acid. तो यहाँ पर हाइड्रोलिसिस के बाद ये क्या देगा, आइसोमेरिक फॉस्फोरिक एसिड देगा। देखिए कैसे देता है, ये एक टेट्रा, टेट्रा मर है, this is of phosphonitrilic acid, या फिर ये फॉस्फेजीन है, साइक्लिक टेट्रामर ऑफ फॉस्फेजीन, इसका नाम है टेट्रा फॉस्फोनाइट्रिलिक क्लोराइड। जब इसका हाइड्रोलिसिस करेंगे तो ये जो क्लोराइड है वो रिप्लेस हो गई OH से, और ये जो ये रिप्लेस होती है उसके बाद ये दो फॉर्म में आइसोमराइजेशन जो आइसोमराइज्ड प्रोडक्ट बनाता है अपना। यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर डबल बॉन्ड ओ है और यहाँ OH, ठीक है, एक OH है और एक H कहाँ चला गया, इस N के पास। तो फिर इस तरीके का कंपाउंड फॉर्म होगा जिसे हम कहते हैं tetra meta imido phosphoric acid. This is tetra meta imido phosphoric acid. तो ये दोनों कंपाउंड क्या होंगे, एक दूसरे के साथ आइसोमराइजेशन में होंगे, ये अपना आइसोमराइज प्रोडक्ट बनाएगा। ऐसे ही जो ट्राई मर होगा, जो पॉलीमर होगा, cyclic trimer, that is tri phosphonitrilic chloride, ये जब इसका हाइड्रोलिसिस करेंगे तो ये देखिए दोनों क्लोरीन को किसने रिप्लेस किया, OH ने। ओके, फिर ये जो प्रोडक्ट है ये आइसोमर फॉर्म करेगा और ये दोनों आइसोमर एक दूसरे के इक्विलिब्रियम में होंगे। तो ये आप देख सकते हैं कि ये OH और एक H जो है वो कहाँ चला जाएगा, यहाँ N के पास। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर कोई डबल बॉन्ड आपको रिंग में नहीं दिखेगा क्योंकि इन कंपाउंड्स में नाइट्रोजन की वैलेंसी तीन होनी है, वन टू थ्री, और फॉस्फोरस की होनी है पांच, एक दो तीन चार पांच। तो ये और ये एक दूसरे के क्या होंगे, आइसोमेरिक प्रोडक्ट्स होंगे। तो आइसोमेरिक फॉस्फोरिक एसिड का फॉर्मेशन होगा ड्यूरिंग हाइड्रोलिसिस। तो मेन जो आपने जो इसकी जो प्रॉपर्टीज पढ़ी, केमिकल प्रॉपर्टीज तीन पढ़ी मेन, एक तो आपने पढ़ा हीटिंग का इफेक्ट, दूसरा आपने पढ़ा सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन और तीसरा पढ़ा हाइड्रोलिसिस। ठीक है, जो सब्स्टिट्यूशन और जो हाइड्रोलिसिस है वो हम ऑलरेडी Preparation में पढ़ चुके हैं, और जो हाइड्रोलिसिस है वो डिफरेंट टाइप की प्रॉपर्टी है जहां पर आइसोमरिक फॉर्मेशन होता है। अब हम इनकी एप्लीकेशंस पढ़ेंगे कि Phosphazenes की एप्लीकेशन कहां कहां पर हम इसको यूज कर सकते हैं। तो जो, जो Phosphazenes हैं उनमें क्या होता है, ऑक्सीडेटिव प्रॉपर्टी, ऑक्सीडेटिव स्टेबिलिटी होती है और थर्मल स्टेबिलिटी होती है। बहुत स्टेबल कंपाउंड है, क्यों है वो भी आप अभी देखेंगे बॉन्डिंग में।
और उनमें कौन सी प्रॉपर्टी होती है? Water repellent, solvent resistance, solvent में एकदम से नहीं घुलेंगे, flexibility, retention at low temperature, low temperature पर ये फ्लेक्सिबल होंगे और फ्लेम रेजिस्टेंस होते हैं। तो ये डिफरेंट जो इनकी प्रॉपर्टीज हैं, स्टेबिलिटी, किसी भी तरीके की स्टेबिलिटी हो, it may be thermal और may be oxidative, water repellent property, solvent resistance property, flexibility retention, low temperature पर फ्लेक्सिबिलिटी इंपॉर्टेंट पॉइंट है, then flame resistance. तो इन सब प्रॉपर्टीज की वजह से they can be used in these different applications, and these applications are they acts as catalyst in preparation of silicones. एक तो ये सिलिकॉन्स की Preparation में कैटालिस्ट की तरह एक्ट करते हैं, प्लास्टिक प्रिपेयर कर सकते हैं, preparation of plastics, plastic films, asbestos, क्योंकि ये क्या है, प्लास्टिक मतलब water repellent, then solvent resistance है, और एस्बेस्टॉस मतलब फ्लेम रेजिस्टेंस है। तो जहां पर हमें जरूरत है कि फ्लेम रेजिस्टेंट प्रोडक्ट बनाए तो वहां पर हम Phosphazenes का यूज कर सकते हैं। फिर देखिए wire insulation and metal coating, तो वहां पर ये फ्लेक्सिबल है, लो टेम्परेचर पर इनकी फ्लेक्सिबिलिटी रहती है, तो वायर इंसुलेशन में इनको यूज कर सकते हैं, मेटल कोटिंग में यूज कर सकते हैं। फिर इनका जो कवर है सीवियर बर्न एंड वुंड्स को कवर करने के लिए इनको यूज कर सकते हैं। अमीनोफॉस्फेजीन, पॉली अमीनोफॉस्फेजीन्स, इनका यूज देखिए दवाई की तरह भी है, इनको हम मतलब फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री में है कि इनको हम यूज कर सकते हैं पॉली अमीनोफॉस्फेजीन्स को to cover severe burns and wounds. Then preparation of gaskets, gaskets means pressure cooker में आपने देखा है जैसे गैस्केट्स हैं तो वहां पर ये गैस्केट्स बनाने के काम आ सकते हैं because they are flexible, और वो वो थर्मल रेजिस्टेंस भी है, इसलिए प्रेशर कुकर में कितना ही टेम्परेचर बढ़ जाए, वो आपने देखा है रबर बहुत दिनों बाद खराब होता है जो उसका गैस्केट होता है, तो इसलिए जो है इस तरीके के जो फ्लेक्सिबल, जहां पर फ्लेक्सिबिलिटी की जरूरत है, हाई टेम्परेचर रेजिस्टेंस की जरूरत है, वहां पर फॉस्फेजीन को यूज कर सकते हैं। ये Phosphazenes की applications. Now we can summarise phosphazenes. अब हम Phosphazenes को समराइज कर सकते हैं कि हमने इस लेक्चर में क्या-क्या पढ़ा, ताकि आपको कुछ कंक्लूजन मिल जाए और आपके माइंड में रहे कि हमने इस लेक्चर में क्या-क्या पढ़ा। हमने पढ़ा Introduction पढ़ा जनरल की Phosphazenes क्या होती हैं। Phosphazenes अगर आपको ध्यान रखनी है तो Phosphazenes क्या होंगी, जिनमें कि क्या होगा, देखिए जो स्पेशलिटी होगी फॉस्फेजीन में वो होगी पी, एन और डबल बॉन्ड। तीन चीजें याद रखिए, पी, डबल बॉन्ड, एन।
और हर पी से दो आर ग्रुप होंगे। एक पी की जो वैलेंसी होगी one two three four five, तो पांच इसकी वैलेंसी होगी। नाइट्रोजन की कितनी होगी, वन टू थ्री, थ्री होगी नाइट्रोजन की वैलेंसी। और ये इंपॉर्टेंट है कि फॉस्फोरस हो, डबल बॉन्ड ईन हो और एजो हो, तो फॉस्फेजीन हो गया, ठीक है। फिर हमने पढ़ा कि ये जो फॉस्फेजीन्स होते हैं उनको हम कैसे प्रिपेयर कर सकते हैं। इसको हम प्रिपेयर कर सकते हैं, तीन तरीके के होते हैं, मोनोफॉस्फेजीन्स, डाइफॉस्फेजीन्स, पॉलीमेरिक फॉस्फेजीन्स। इनको प्रिपेयर, जो पॉलीफॉस्फेजीन है उनको प्रिपेयर करना बड़ा इंटरेस्टिंग मेथड है, क्योंकि हम पहले जो प्रिपेयर करेंगे वो करेंगे पॉलीहेलोफॉस्फेजीन्स, साइक्लिक प्रिपेयर करेंगे, और साइक्लिक प्रिपेयर करने के बाद उन साइक्लिक की हेल्प से we will prepare the linear and cross linked phosphazenes. और जो साइक जो जो हमारी जो साइक्लिक फॉस्फेजीन्स हैं उनमें हम सब्सटीट्यूशन के थ्रू दूसरे तरीके की फॉस्फेजीन्स भी बना सकते हैं। और अगर हम इनकी प्रॉपर्टीज देखें तो मेन प्रॉपर्टी हमने देखी, इनकी जो ट्राइमर है उसका मेल्टिंग पॉइंट, बॉइलिंग पॉइंट कम होता है, सॉल्युबिलिटी ज्यादा होती है ऑर्गेनिक सॉल्वेंट्स में। फिर हमने देखा chemical properties, substitution reaction, heating and hydrolysis. Then last में हमने देखा कि उसकी एप्लीकेशंस कहाँ कहाँ पर हैं। तो इस तरीके से आप देख सकते हैं कि phosphazenes they are very interesting and very useful inorganic polymer category. इतना इनका यूज है in normal life, in the day to day life, so they are very important. Okay, so in the next lecture हम क्या पढ़ेंगे, फॉस्फेजीन्स की बॉन्डिंग, और आप देखेंगे वो भी बहुत इंटरेस्टिंग होती है। तो उस इंटरेस्टिंग बॉन्डिंग को हम पढ़ेंगे कि ये जो फॉस्फेजीन है इसमें इतनी स्टेबिलिटी कहाँ से आती है, तो वो हमें कौन बताएगा, bonding. So thank you very much.